आज इस पाम का अनलाइसस करना है तो शलिय निशेट करते हैं लेकिन उससे पहले बहुत-बहुत स्वागत है आप सबका जिपिटर की फिंगर रिंग फिंगर से छोटी है ग्यान की उंगली का छोटा होना ग्यान में कमी को दर्शाता है ऐसे लोग अपने जीवन में जो भी फैसले लेते हैं उसमें से 12 प्रतीशत इनके द्वारा लिये गए डिसिजन गलत होते हैं लिटल फिंगर पे लगबग पहले परवद तक पहुँच रही है टाइम को पैसे को वर्क को आप मैनेज करना जानते हैं उंगलियों के बीच में स्पेस नहीं है ख़च्ची ले कम होते हैं मनी मैनेजमेंट आपका अच्छा रहता है आख बंद करके आप किसी पर भी भरोसा नहीं करते हैं लो सेठे शब्दों का भाव पाया जाता है कोई भी घटना करम हो या सिचुएशन हो सही तरीके से शब्दों में ढाल करके आप बया नहीं कर पाते हैं आप कहना चाते हैं कुछ कह देते हैं कुछ और पूरा का पूरा मामला आपके ही खिलाफ चला जाता है सामने वाला आपको ही घलस समझ लेता है तीन उमलियों का भी इस लगभग एक समान है समजदार होते हैं सही समय का फाइदा उठाना अच्छे से जानते हैं अंगुठा ठीक है आपका प्लानिंग आप ठीक-ठाक तरीके से बनाना जानते हैं implement भी ठीक-ठाक तरीके से कर पाते हैं compromising nature ऐसे आपका नहीं है लेकिन जिन्हें आप पसंद करते हैं उनके लिए compromise करने के लिए आप तयार रहते हैं अंगुठा जब हतेली के तरफ जुकता है ये इनसान को शक्की बनाता है ये वाला पार्ट जब बाहर के तरफ देख रहा होता है ऐसे लोगों के अंदर बिजनेस सेंस काफी स्ट्रॉंग वाला पाया जाता है अगर ये बिजनेस या वैपार करते हैं सिचुएशन कितना भी निगेटिव क्यों न हो जाए मुनाफ़ा कमा ही लेते हैं हार्ट लाइन आपकी ना तो जिप्टर से इनिशेट हुई है ना सटर्ण से मद्य से हैं तो दोनों के गुण है पैसा और परिवार परावर से महतपोर्ण हैं आपके लिए माइन लाइन आपकी इनिशेट हुई है मंगल से माइन लाइन का इनिशेट होना बिलकुल भी अच्छा नहीं होता है ऐसे लोग अपनी श्रमताओं का सही तरीके से आकलन नहीं कर पाते हैं इस वज़े से जिस भी फिर्ड का चुनाओं करते हैं युवा वस्था में वलत करते हैं संघर्ष अधिक देखना होता है सफलता देडी से मिलती है आया जाता है कल्पनाशेलता अधिक रहती है आपकी माइड लाइन में तबदीली आती हुई दिखाई दे रही है 33 के आसपास से उसके बाद आपकी माइड लाइन सही तरीके से वर्क कर रही है अपनी शम्ताओं का आप सही से आकलन कर पाते होंगे जब आप 32 के हो गए होंगे उसके बाद से कॉंसंटेशन अच्छा खासा होगा अब आपका 32 से पहले मुश्किले हैं लेकिन 32 के बाद से चीज़ें आसान हैं आपके लिए इतनी बड़ी जब मार्ड लाइन हो जाती है ऐसे लोग ज्यानी होते हैं जिस भी फिल्ड में रहते हैं उस फिल्ड का डिप नॉलेज जिनके पास होता है ये मार्ड लाइन आपको थोड़ा सा तानाशाही रवय अभी देता है लाइफ लाइन आपकी निशेट हुई है जुपिटर से मन की सभी इक्षाएं लगबग आपकी पूरी हो जाएंगी और इस तरह से जब आपकी लाइफ लाइन शिफ्ट होती है मून माउंट के तरफ ऐसे लोग बिजनस बहुत अच्छा करते हैं जुपिटर का माउंट आपका शिफ्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है सटान के तरफ और जुपिटर का माउंट ऐसे इस पेस काफी अच्छा खासा इसने लिया है लेकिन शेफ वाइस यह अच्छा नहीं है प्रॉमिनेंट नहीं है जुपिटर का माउंट जब हलका सा भी डिस्टरब हो जाता है यह आपके पारिवारिक सुखों में कमी करता है और जब यह उट करके शिफ्ट हो जाता है सटान के तरफ ऐसे लोगों की फैमिली लाइफ, सोशल लाइफ, मैरेज लाइफ दिस्टरब रहती है और खास करके फ तो घर काफी होंगे, एक दो, दो तीन घर होंगे आपके, खुद के अपने, सटन माउंट आपका फ्लैट है, जितनी महनत उतनी सफलता देता हुआ, दिखाई दे रहा है, सटन माउंट हलका सा दब गया है, सटन माउंट जब आपका दब जाता है, तो यह सफलता में देरी को दिखाता है, और सिंगल सन लाइन जब आपके सटन माउंट पे होती है, ऐसे लोगों को सफलता मिलती है, बड़ी मिलती है, लेकिन देरी से मिलती है, स्टार्टिंग में संगरशदिक देखना होता है, हुआ यह है कि आपकी जो माइन लाइन है, यह उपर के तरफ शिप्ट हो गई है, माइन लाइन हो या कोई भी लाइन हो, पालमिस्ट्री का नियम है, जो लाइन अपनी जगें को छोड़ के, जिस लाइन के तरफ जाएगी, उसके गुणों को अपनाएगी, और यहाँ पर आपकी माइन लाइन शिप्ट होती हुई, दिखाई दे रही है, हार्ट लाइन के तरफ, तो दिल का काम, दिमाग का काम दिल कर रहा है, और दिल के लिए वे जो फैसले होते हैं, डिसिजन होते हैं, वो फिल्मों के लिए ठीक होते हैं, लेकिन रियल लाइफ के लिए यह अ सिंगल लाइन जो आपके मर्कुरी के माउंट पे हो स्ट्रोंग लाइन सिंगल लाइन दो लाइन मैक्सिमम ऐसे लोग इतनी संपती अपने जिवन काल में कठा करते हैं अपनी मैनत से अपनी समझ से कि कई पुस्ते इनकी बैठके खा सकती है लेकिन ये भी ये बताता है कि सफलता आपको मिलेगी बड़ी मिलेगी लेकिन देडी से मिलेगी मर्कुरी का माउंट आपको उतना च्छा नहीं है अपनी समस्याओं को आप कहनी पाते हैं और दूसरों की प्रॉब्लम को आप समझनी पाते हैं इनमास ठेक है आपका हेल्थ को लेकर के कोई मेजर इशो जाते वे नहीं दिख रहे हैं राहू के लाइंस के दुश्परवा भी बहुत कम है कम जंजटों वाला ये हाथ है बहुत जादा जंजट नहीं है आपके जेवन में आपको लग रहा होगा लेकिन उतनी समस्याई नहीं है जितना आपको फील हो रहा है लग्जिडियस लाइफ होगी और उसका अडिक्शन भी होगा साथ हे इतनी जादा जब एंजल्स लाइन होती हैं जिसे ये मंगल की रेखा कहा जाता है एसे लोग वैसे भी काफी भागेशाली होते हैं क्योंकि इनके जीवन में जो भी समस्याई आती है उनको दूर करने के लिए इश्वर हमेशा इनके साथ रहते हैं और इसका जो अक्टिवेशन टाइम है वो इनिशेट होतावा दिखाई दे रहा है होटी के बाद से लग्जिरियस लाइफ होगी उसका एडिक्शन भी होगा मून माउंट जब हलका साभी आपको शिप्ट होता हुआ वेनस माउंट के तरफ दिखाई दी और साथ में स्पेस कम ले रहा है तो वो संघर्श करवाएगा यह और जब शिप्ट होगा यह वेनस माउंट के तरफ आपकी द्वारा लिये गए किसी न किसी डिसेजन की वजए से आपको जिन्दगी में भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है और इस तरह से जब आउटर मास पे लाइनस होती हैं यह बताती हैं कि आपके जीवन में दुश्मनों की तादात बहुत जादा है जो आपको आपके लेवल से नीचे गिराने में हमेशा लगे रहेंगे यहाँ पी जिब मुझे ऐसा लग रहे हैं यहाँ पर ट्राइंगल है इसे लोगों के अंदर बिजनस अंस काफी स्ट्रॉंग वाला पाया जाता है आपको बिजनस करना चाहिए आटो मास बढ़िया है आपका इनर्जेटिक है आप निर्भीक है निडर है डरते नहीं किसे से और दोस्त हो तो ठीक है आप अच्छे से विलकम करेंगे लेकिन दुश्मन जिने आप अपना दुश्मन माल लेते हैं उनकी शकल भी देखना आपको गवारा नहीं है जब आपकी हाथ की चौडाई ज़्यादा होती है लंबाई से ऐसे लोग महनती बहुत होते हैं और महनत के दम पे अपने भागे को चमकाते हैं इस तरह से मून मौन पर जब क्रॉस बनता है भले वो आपकी धन रेखा के मदद से बने या यातरा के रेखा के मदद से बने यह बताता है कि जिन भी जातक का यह हाथ है इनके यह नकारात्मक्त ज़्यादा है इनकी सोच में नेगेटिव थॉट्स ज़्यादा है इनकी दि कि नकारात्मक्ता भरी सोच हमारी हो जाती है ज्यादा यह आपके अच्छे व्क्त को थोड़ा लेट कर देती है जो माली जे आज खुछ अच्छा होने जा रहा है तो वह एक मंत के बाद होगा और इतना ही नहीं इसके कुछ अलगवी साड एफेक्ट होते हैं यह होता है कि मा कि आपको 100% मुनाफ़ा देनी वाली है वो आपको 50% देती है मिन्स यदि आपकी सोच पॉजिटिव नहीं है आप हर पहलो का सिफ नकारात्मक चीजें या निगेटिव चीजें ही देख पाते हैं तो आपका जो अच्छा वक्त है वो सही माइने में आपको फल नहीं दे पाता है अपनी सोच पे अपने समझ पे आपको वर्क करने की जरुरत है काम करने की जरुरत है जब भी निगेटिव थॉर्ट्स आएं आप इकाम कीजे अपने दिमाग को बिजी रखे उन एक्टिविटीज में जो आपको पसंद हो मूवीज देखे किताबे पढ़िए अभी काम करते है इस बाइस बिटाते है फिर देखते है कि आपकी लाइफ में क्या परिवर्तन आने जा रहा है 17 में कोई ना कोई चेंज आया मैं आपके जीगा, ठाड़ में कोई ना कोई चेंज आए आपके जीवन में 19 में भी कोई चेंज आता हुआ देख रहा है, 20 में भी चेंज आता हुआ देख रहा है 19.5, 19.5 में कोई चेंज है, 20 में चेंज है, 21 में भी कोई ना कोई चेंज आता हुआ देख रहा है 25 में या तो कोई issues आया या कहीं पर कोई relation, इरिश्टना में साब पतै हुआ 25 में 29.5 में कोई बड़ी उपलब्धी मिली आपको, कुछ बहुत बहुत ज़्यादा positive हुआ आपकी जीवन में देखें, बनियर का difference रह सकता है, कभी कभी कुछ मंद का होता है, तो प्लीज आप बनियर का plus minus लेके चलिएगा 32 में शादी हुई आपकी 33 में अच्छा ख़स आपशूट है, 34 में या तो investment गया है या कोई issues आया है, समस्य आई है 35, 36 में छोटी-छोटी समस्य आए, बड़ी नहीं है, छोटी-छोटी पस ना के बराबर आप मान के चलिए, छोटी-छोटी समस्य आए है लेकिन साथ ही आपशूट्स भी काफी है 35, 36 में छोटी-छोटी आपशूट्स है जीवन को परिवर्तित करने वाली ये खुशियां तो नहीं है, लेकिन हाँ, छोटी-छोटी काफी खुशियां आपके जीवन में आई है भले उसका अंदाज़ा आपको नहीं हुआ है, लेकिन खुशियां तो बहुत आई हैं आपके जीवन में 39 तक लगाता है छोटी-छोटी आपशूट्स हैं, 39.5 से लेकर की 40-40 में इशूज बनता हुआ देख रहा है 39.5, 40, 41 में इशूज बनता हुआ देख रहा है 41 में कोई ना कोई चेंज आ रहा है, पोजिटीव चेंज आ रहा है विकास आपके जो लाइफ लाइफ लाइन है, वो और पाट्स एनिशेट हुई है तो 41 में कोई ना कोई positive change आता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है लेकिन सबसे अच्छा बदलाव जिसके बाद आपके जीवन में आने को खुशियां है 43 से 43 से लेकर के लगातार तकरीबन सैकड़ों और शूर्स हैं आपके लाइफ लाइन पे तो में जो भाग्युदे का टाइम है ऐसे भी आपका हाथ काफी अच्छा है मतब सुद्रद हाथ जिसको कहा जाते है बढ़े हाथ है ब्रहमान्ड ने या उनिवर्स ने आपके जीवन में कोई बहुत ज़्यादा संकट नहीं दिया है जो भी इशूस हैं ठोड़े बहुत हैं अभी रहेंगे लेकिन बहुत ज़्यादा ओफ्शूत हैं बहुत ज़्यादा खुशया है तो 43 अब का भाग्युदे का टायम है लेकिन 41 से ही जीवन में काफी सुदार आजाएगा हाथ बहुत अच्छा है आपका अब आपके सवालों का जवाब देते हैं जी बिलकुल 41 में पॉजिटिव चेंज आ रहा है जो भी समस्याइं चल रहे हैं जिस तरह के भी चल रहे हैं वो सब शॉट आट हो जाएंगे आप ज्यादा नकरात्मक सोच रहे हैं नकरात्मक ता ज् ठीक है आपका मार्लाइन बता रहा है ऐसे इसे इशूज नहीं आपके जिवन में जिसको शॉर्ट नहीं किया जा सकता है या जिसका समाधान नहीं है अलग मैटर है कि आप देखना नहीं जा रहे हैं आपका जो दिमाग है वो आपका खुद का दुश्मन बन गया है आपको positive change आ रहा है, बहुत अच्छा बदलाव आने वाला है, और जो भी चीज़ें हैं, जो भी समस्या हैं आपकी चली हैं वो बस खतम हुने जा रही है, तो इसलिए ज़ादा उसको लेकर कि tension लेनी के ज़रूत नहीं है बाकी आपके सवालों का जवाव आपको मिल गया है कि 41 से कोई भी समस्या आपकी जिवन में आने वाली है नहीं लाइफ काफी स्मूत है और बहुत अच्छा हाथ है मैं फिर से कहना चाहूँगी हतेली आपकी बहुत बढ़िया है, शांदार है झाल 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 झाल